धान की kheel से वैसे तो आप बहुत ढेर सारी recipe बना सकते हैं, लेकिन आज मैं आपके साथ चार आसान तरीके से recipe share कर रही हूँ, जिसको बनाना भी बहुत आसान है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो चलिए जल्दी से recipe शुरू करते हैं। सारी recipe बनाने के लिए हम दिवाली में बची हुई धान की kheel लेंगे। धान की kheel लेते समय ध्यान रखिए कि धान की kheel अच्छे से क्रिस्प रहे। अगर धान की kheel सॉफ्ट रहेगी तो सारी recipe सॉफ्ट बनेगी। अगर धान की kheel सॉफ्ट हो गई है तो उसको कढ़ाई में डालकर थोड़ा सा ड्राई रोस्ट कर लीजिए और उसके बाद सारी recipe ट्राई कीजिए। तो मैंने अभी यहाँ पे एक बड़ा बाउल धान की kheel लिया है। तो धान की kheel में ये जो धान का छिलका होता है इसको हम निकाल देंगे, क्योंकि ये गले में फंसने का डर रहता है और खाते समय मुंह में भी चुभ सकता है, तो इसको हम निकाल देंगे। तो kheel से सबसे पहली recipe जो हम बनाएंगे वो नमकीन की है। तो इसके लिए एक कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में दो टेबल स्पून ऑयल डालेंगे। ऑयल जैसे ही गर्म होगा मूंगफली का दाना डालकर अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। मूंगफली का दाना आप कम ज़्यादा अपनी पसंद अनुसार ले सकते हैं। तो मूंगफली से चट-चट की आवाज़ आनी बंद हो गई है, अच्छे से भुन गया है। अब इसको निकाल लेंगे और इसी ऑयल में डाल देंगे एक छोटा प्याज लंबे और पतले टुकड़े में कटा हुआ और एक हरी मिर्च लंबे और पतले टुकड़े में कटी हुई। आप अगर इस नमकीन को ज़्यादा दिन तक रखना चाहते हैं तो इसमें हरी मिर्च और प्याज मत डालिए, बिना हरी मिर्च और प्याज के ही बनाइए। तो इसको आप एक महीने से लेकर दो महीने तक रख सकते हैं। जैसे ही प्याज और हरी मिर्च का कलर चेंज होगा इसमें कुछ करी पत्ती डाल देंगे और बस कुछ सेकंड इसको भी फ्राई कर लेंगे। तो देखिए करी पत्ती भी अच्छे से क्रिस्प हो गई है। तो सभी चीज़ों को इस तरह से कढ़ाई के साइड में लगा देंगे और सारा ऑयल बीच में आ जाएगा। तो इस ऑयल में डालेंगे एक छोटा चम्मच साबुत सौंफ और एक छोटा चम्मच साबुत धनिया। इस नमकीन में सौंफ और धनिया का टेस्ट बहुत बढ़िया आता है, तो बिल्कुल स्किप नहीं कीजिएगा। जैसे ही सौंफ और धनिया का कलर चेंज होगा, ये क्रिस्प होगा, तो इसमें डाल देंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक छोटा चम्मच चाट मसाला। मसाले को ऑयल में डालने के तुरंत बाद ही इसमें ये kheel डाल देंगे और मूंगफली का दाना डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे। साथ ही साथ स्वाद अनुसार सादा नमक और स्वाद अनुसार काला नमक डाल देंगे, अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो दिवाली में बची हुई kheel से बहुत ही बढ़िया नमकीन बनकर तैयार हो गई है। इसको अगर आप लंबे टाइम तक रखना चाहते हैं तो इसमें प्याज और हरी मिर्च स्किप कर दीजिए। तो एयर टाइट डिब्बे में स्टोर करके एक से दो महीने तक रख सकते हैं। अब हम bachi hui kheel से चटपटा स्नैक्स बनाएंगे। इसको आप चाहे तो सुबह शाम की चाय के साथ खा सकते हैं या हल्की फुल्की भूख लग रही है तो भी खा सकते हैं। कढ़ाई में लगभग एक टेबल स्पून ऑयल डालेंगे।
और एक छोटा सा प्याज लंबे और पतले टुकड़े में कटा हुआ डाल देंगे। जैसे ही प्याज हल्का सा ट्रांसलूसेंट होगा, तुरंत इसमें एक छोटा चम्मच बनारसी राई डालेंगे। 10 से 12 करी पत्ती डाल देंगे और एक से दो हरी मिर्च तोड़कर डाल देंगे। कुछ सेकंड फ्राई करने के बाद एक छोटा टमाटर छोटे टुकड़े में कटा हुआ डाल देंगे और इसको सॉफ्ट कर लेंगे। इसको बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करेंगे। कढ़ाई में इस तरह से फैला देंगे ताकि टमाटर सॉफ्ट हो जाए और टमाटर का सारा पानी सूख जाए। ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, लगभग एक से डेढ़ मिनट में ही टमाटर का पानी सूख जाता है। टमाटर का पानी अच्छी तरह से सूख गया है तो इसमें डाल देंगे एक छोटा चम्मच चाट मसाला, एक छोटा चम्मच तीखा लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और दो से तीन टेबल स्पून मूंगफली का दाना। यहाँ पे हम भुना हुआ मूंगफली का दाना लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें ये kheel डाल देंगे। थोड़ा सा kheel डाल के पहले अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। एक साथ पूरा kheel नहीं डालेंगे, नहीं तो फिर मसाला एक जगह इकट्ठा हो जाएगा। तो थोड़ा थोड़ा kheel डालते रहेंगे और अच्छे से मसाले को मिक्स करेंगे। और ध्यान रखेंगे कि टमाटर में पानी बिल्कुल ना रहे। अगर टमाटर में थोड़ा सा भी पानी रहेगा तो kheel सॉफ्ट हो जाएगी। अब स्वाद अनुसार नमक डालकर अच्छी तरह से मिला देंगे। तो देखिए कितनी आसानी से तीखा चटपटा स्नैक्स बनकर तैयार हो गया है। थोड़ी सी धनिया पत्ती डालकर गार्निश कर देंगे। अब हम तीसरी recipe देखेंगे जो sweet recipe है। एक पैन लेंगे और पैन में एक चौथाई बाउल चीनी डालेंगे। साथ में दो से तीन टेबल स्पून पानी डालकर चाशनी तैयार करेंगे। चाशनी लगभग तैयार हो गई है, चेक कर लेंगे। तो यहाँ पे एक से डेढ़ तार की चाशनी बन रही है तो गैस फ्लेम ऑफ कर देंगे। अब जिस बाउल से मैंने चीनी लिया है उसी बाउल से एक बाउल kheel डालकर अच्छी तरह से मिलाएंगे। कंटिन्यू इस तरह से चलाते रहेंगे ताकि चाशनी अच्छे से ड्राई हो जाए और kheel के ऊपर चिपक जाए। ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, एक से डेढ़ मिनट में ही चाशनी ड्राई हो जाती है और kheel के ऊपर आके चिपक जाती है। kheel से बहुत ही बढ़िया sweet recipe तैयार हो गई है। इस तरह से शुगर कोटेड kheel बच्चों को बहुत पसंद आती है और बहुत आसानी से मिनटों में तैयार भी हो जाती है। अब हम चौथी recipe देख लेंगे, ये भी sweet recipe है, kheel का लड्डू। तो एक पैन में एक छोटा बाउल गुड़ डालेंगे और एक चौथाई बाउल पानी डालेंगे। जिस बाउल से गुड़ लेंगे उसी बाउल से पानी भी लेंगे। इसको पकाते हुए चाशनी तैयार करेंगे।
चाशनी को चेक करेंगे तो एक तार की चाशनी बन रही है। गैस फ्लेम ऑफ कर देंगे। अब इसमें तीन बाउल धान की kheel डालेंगे। एक साथ पूरी kheel नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। जिस बाउल से मैंने गुड़ और पानी लिया है उसी बाउल से तीन बाउल धान की kheel लिया है। तो जैसे ही हल्का सा ठंडा होगा हाथ में थोड़ा सा पानी लगाएंगे और लड्डू बनाना शुरू करेंगे। पानी लगाना जरूरी है जिससे कि लड्डू आसानी से बन जाए और हथेली भी ना जले। तो देखिए बहुत आसानी से लड्डू बनकर तैयार हो गया है। ये चारों recipe सभी को बहुत पसंद आएगी। तो इस बार अगर आपके घर में भी धान की kheel बची है तो इस तरह से recipe ट्राई कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको मेरी ये चार आसान तरीके से बनी हुई kheel ki recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ like का बटन ज़रूर दबाएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा share करें। Thank you so much for watching. Take care, bye bye.